हेलो बच्चों, कैसे हो? First class. तो चलिए आज का टॉपिक है हम लोगों का simpleharmonicmotion part 8। तो आप simpleharmonicmotion का पार्ट 1 से लेकर के पार्ट 7 तक अच्छी तरह से तैयार कर चुके होंगे। आज है पार्ट 8 और हम लोग पढ़ने जा रहे हैं इस टॉपिक में डैम्प हार्मोनिक ऑसिलेशन क्या होता है, डैम्पिंग क्या होता है, फोर्स्ड ऑसिलेशन क्या होता है। तो चलिए देखते हैं और फिर बहुत ही इम्पॉर्टेंट कुछ न्यूमेरिकल्स। तो बहुत सारे न्यूमेरिकल्स हम लोगों ने ऑलरेडी पहले ही सॉल्व कर चुके हैं, 1 से लेकर के और सेवन्थ नंबर तक के लेक्चर में हम लोग पूरा न्यूमेरिकल सॉल्व हो चुका है। तो बचा क्या है? बचा है पुली स्प्रिंग सिस्टम। तो ऐसे कुछ न्यूमेरिकल्स को हम लोग देखेंगे, लेकिन पहले थ्योरी, और थ्योरी है डैम्प हार्मोनिक ऑसिलेशन। डैम्पिंग होता क्या है, चलिए p100physics, मैं S D P Sir। तो आइए चलिए शुरू किया जाए। Damp, damped oscillation. Damp oscillation actually होता ही क्या है, जानते हैं कि कहीं पर भी यदि कोई भी ऐसा फोर्स लगा हो किसी भी ऑसिलेटरी बॉडी पर जो उसके मोशन का विरोध कर रहा हो, तो ऐसे फोर्स को, ऐसे ऑसिलेशन को जो किसी दूसरे डिसिपेटिव फोर्स के इन्फ्लुएंस में मोशन कर रहा हो, उसे कहते हैं डैम्प्ड ऑसिलेशन। क्या बोलते हैं उसी को? उसी को बोलते हैं डैम्प्ड ऑसिलेशन। तो आप एक लाइन मेंशन कर दें, वहाँ पे एक लाइन लिख दिया जाए, वहाँ पे लिख दीजिए, एक लाइन लिख दीजिए कि the oscillation, the oscillation in the influence of, influence of any friction force, any frictional force, या आप इसी को कह सकते हैं ना विस्कस ड्रैग, या विस्कस ड्रैग, इसी को विस्कस ड्रैग कहते हैं। जो फ्रिक्शन फोर्स होता है उसी को विस्कस ड्रैग कहते हैं, विस्कस फोर्स भी कह सकते हैं। तो the oscillation in the influence of any frictional force या viscous drag is, is called, क्या इसी को कहेंगे ना डैम्प्ड, इसी को कहते हैं डैम्प्ड ऑसिलेशन, इसी को कहते हैं डैम्प्ड ऑसिलेशन। सवाल यह है, सवाल यह है कि जो डैम्प्ड ऑसिलेशन होता है क्या वह ऑसिलेटरी है, क्या वह पीरियोडिक है, या दोनों है, या कोई नहीं है? सोचिए।
क्या होगा? चलिए, तो जो लेट एक क्या कंडीशन लगाना पड़ेगा, let damping, let damping is small, यदि डैम्पिंग स्मॉल है तभी let damping is small, then तब होता है कैसा है, देन नंबर वन ये ऑसिलेटरी होता है, और नंबर दो पर approx, approx, approximately periodic, approximately periodic, लेकिन जब डैम्पिंग बहुत ही कम होगा तब approximately periodic means not exact periodic, not exactly periodic, not exactly periodic, यानी कि वह एग्जैक्टली पीरियोडिक नहीं होता। तो जानते हैं कि जब पीरियोडिक नहीं है, एग्जैक्टली पीरियोडिक नहीं है, तो एस एच एम तो कर नहीं सकते ना, सिंपल हार्मो-, सिंपल हार्मोनिक तो कर नहीं सकते। तो number third, not simple harmonic motion, यानी कि यह सिंपल हार्मोनिक मोशन नहीं होता। क्लियर हो गए? फॉर एग्जाम्पल, जैसे मान लीजिए सपोज करिए, कोई एग्जाम्पल लिया जाए, सपोज करिए कि यह एक, सपोज करिए कि यह एक सिंपल पेंडुलम है, यह एक सिंपल पेंडुलम है, इसको हम लोगों ने ऑसिलेट करा करके छोड़ दिया। चलिए अब यह ऑसिलेट कर रहा है, देखिए गया आया, फिर इधर गया फिर आया, ऑसिलेट कर रहा है। तो यदि हम ये कहें कि, आ, एयर नहीं है, यह ऑसिलेशन इसका, इसका ऑसिलेशन वैक्यूम में हो रहा है, तो वैक्यूम मीडियम कैसा ले रहा हूँ, वैक्यूम। तो जब यह वैक्यूम में हो रहा होगा तब हम लोग क्या बोलेंगे इसको, इसको कहेंगे ना फ्री ऑसिलेशन। क्या बोलेंगे इसको, फ्री ऑसिलेशन। यह क्या होता है फ्री ऑसिलेशन, मीन्स कि कोई भी एक्सटर्नल फोर्स प्रेजेंट ना हो, मोशन का कोई भी विरोध ना हो रहा हो, तो इसे कहेंगे फ्री ऑसिलेशन। फ्री ऑसिलेशन जैसे फॉर एग्जांपल कोई बच्चा मान लीजिए सपोज करिए कि झूला झूल रहा है, झूला झूल रहा है और एयर नहीं है, वैक्यूम नहीं है, हाँ वैक्यूम है, एयर नहीं है, तो फ्रिक्शन होगा नहीं। तो जब फ्रिक्शन होगा नहीं तो किसका एग्जाम्पल बन जाएगा, फ्री ऑसिलेशन। तो देखिए फ्री ऑसिलेशन, तो ये फ्री ऑसिलेशन है।
लेकिन कब? जब वैक्यूम होगा तब। और तब रिजल्ट क्या होगा? यदि वैक्यूम ना रहे, कोई विस्कस फोर्स ना रहे, कोई विस्कस फोर्स ना रहे, वैक्यूम ना रहे, कोई विस्कस फोर्स ना रहे, तो इसका टाइम पीरियड हो जाएगा। टाइम पीरियड मीन्स कि यह कब तक कब एंड होगा इसका, इनफाइनाइट टाइम, यूँ ही चलता रहेगा। एम्पलीट्यूड इसका जीरो कब होगा? कभी नहीं। डिस्प्लेसमेंट कब जीरो होगा? कभी नहीं। तो ये ऐसे यूँ ही चलता रहेगा। तो इसे कहते हैं, ऐसे ऑसिलेशन को कहते हैं फ्री ऑसिलेशन, जहां पर कोई बाहरी एक्सटर्नल फ्रिक्शन फोर्स प्रेजेंट ना हो। लेकिन in the presence of air क्या बन गया? अब यही, यही in the presence of air, in the presence of air क्या बन गया? In the presence of air क्या बन गया? अब ये बन जाएगा क्या? Damped oscillation. In the presence of air, that will now the damp oscillation. Why it is so? Because due to damping, due to this damp, damping force, इस डैम्पिंग फोर्स के कारण अब धीरे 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 इसकी एनर्जी लॉस हो रही होगी। तो अगला पॉइंट, तो आप यहाँ पे क्लियर हो गए कि फोर्स ऑसिलेशन, अभी हम लोग डैम्पिंग देख रहे हैं, तो डैम्प ऑसिलेशन क्या होता है, डैम्पिंग होता क्या है। तो आइए अब जो एनर्जी लॉस हुई वो एनर्जी कहाँ गई, तो देखिए in the damping, in the damping और डैम्प ऑसिलेशन एनर्जी लॉसेस, हमेशा एनर्जी का लॉस होता है डैम्पिंग में। Energy always losses in the damping, energy always losses in the damping. Damping oscillation में हमेशा एनर्जी लॉस होती है। तो और वो एनर्जी जाती कहाँ पर है? तो in damping, in damping energy continue losses, damping में एनर्जी कंटिन्यू लॉस होती है, कंटिन्यू लॉसेस एंड, और ये गई कहाँ पर? And it increases, increases heat of the surrounding, heat of the surrounding medium. जो भी मीडियम होगा जो भी मीडियम होगा हीट बढ़ जाता है। हीट बढ़ जाने का मतलब कि टेम्परेचर इंक्रीज कर जाता है, मीन्स कि टेम्परेचर, टेम्परेचर इंक्रीज करता है, सराउंडिंग का टेम्परेचर इंक्रीज करता है। तो जो ऑसिलेटर की फ्रीक्वेंसी, ऑसिलेटर की जो एनर्जी लॉस हुई ना, वो एनर्जी कहाँ पर गई? वह एनर्जी सराउंडिंग के टेम्परेचर को इंक्रीज करती है। ओके, क्लियर हो गया? तो इसे कहते हैं डैम्पिंग। डैम्पिंग होता क्या है? डैम्पिंग होता क्या? तो देखे होंगे हम लोग अभी पीछे लेक्चर में हम लोग इस पर न्यूमेरिकल सॉल्व किए हैं। कोई सिंपल पेंडुलम है और उसकी, आ, कोई सिंपल पेंडुलम है, किसी लिक्विड में रखा हुआ है, ऑसिलेट करा के छोड़ दिया, तो उसका टाइम पीरियड क्या है, याद आ रहा है? पीछे है सब कुछ, पीछे लेक्चर में है सब कुछ ना, ये सारे न्यूमेरिकल्स हम लोग सॉल्व किए हैं। यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं उसका नेचर होता क्या है। तो डैम्पिंग क्या होती है? तो कोई भी ऑसिलेशन, कोई भी ऑसिलेशन, कोई भी ऑसिलेटरी बॉडी, कोई भी ऑसिलेशन जब किसी एक्सटर्नल फोर्स के इन्फ्लुएंस में होता है, और फोर्स कैसा होना चाहिए? फ्रिक्शन फोर्स या विस्कस फोर्स। तो फ्रिक्शन फोर्स के इन्फ्लुएंस में होता है तो ऐसे ऑसिलेशन को कहते हैं डैम्प ऑसिलेशन। अब अगला पॉइंट ये तो क्लियर हो गया भाई कि हाँ डैम्पिंग होती है। मीन्स कि यदि कोई भी बॉडी ऑसिलेशन कर रही है और वह कंटिन्यूस अपनी एनर्जी का लॉस कर रही है, एनर्जी का लॉस कैसे करेगी? कोई फ्रिक्शन फोर्स प्रेजेंट है, तो यदि वह कंटिन्यूस एनर्जी का लॉस कर रही है तो ऐसे ऑसिलेशन को कहते हैं डैम्प्ड ऑसिलेशन। क्लियर हो गया? और ये जो एनर्जी का लॉस होता है, कंटिन्यू एनर्जी का लॉस हो रहा होता है, और यह जो एनर्जी का लॉस होता है वह सराउंडिंग के टेम्परेचर को इंक्रीज करता है। चलिए अब डैम्पिंग का, डैम्पिंग का, डैम्पिंग का इक्वेशन क्या होता है? चलिए राइट द हेडिंग, अगला हेडिंग कर दीजिए, equation of damp oscillation, equation of damp oscillation. हाँ, तो equation, equation of damp oscillation, equation of damp oscillation होता क्या है? डैम्प ऑसिलेशन का इक्वेशन हम लोग जानते हैं। जो डैम्पिंग फोर्स होता है ना, damping force, damping force means the friction force. जो डैम्पिंग फोर्स होता है तो damping force always directly proportional to the velocity. Velocity जितना ज़्यादा होगी तो फ्रिक्शन फोर्स उतना ही ज़्यादा लगेगा ना। आप हम लोग पढ़े हैं कहाँ पर, अभी यहाँ, हाँ अभी लेक्चर नहीं आया है, क्लास में पढ़े हुए हैं। तो क्लास में क्या पढ़े हुए हैं हम लोग कि, आ, जो स्टोक्स फोर्स होता है एफ एस, तो होता है F S equal to six pi eta R V, यानी कि एफ बराबर directly F proportional to F proportional to V. Just वही चीज़ यहाँ पर भी है। जो विस्कस फोर्स होता है बेटा, यानी कि इक्वेशन ऑफ डैम्प ऑसिलेशन में करिए पहला पॉइंट क्या कि डैम्प, डैम्पिंग फोर्स या damping force, okay, damping, हाँ बेटा, ये डैम्पिंग फोर्स, तो सिंस जानते हैं कि जो डैम्पिंग फोर्स होता है वो होता क्या बेटा, तो डैम्पिंग फोर्स ना, damping force F directly proportional to V होता है, वेलोसिटी क्या होता है, क्योंकि साइन, साइन अपोजिट होती है तो माइनस बी एक कांस्टेंट आ गया और V F equal to minus B V, तो इसे कहते हैं damping force, damp force, damped force, damped force हटा जाए, यानी कि डैम्पिंग फोर्स कह दिया जाए, बेस्ट, बेस्ट है। डैम्पिंग फोर्स लिखा ही रहने दीजिए, लिखने की जरूरत है दो बार। हाँ बेटा देखो यहाँ पे लिखा ही है डैम्पिंग फोर्स, तो F direct proportional B, F equal to minus B V. ये जैसे सपोज करिए कि कोई एक इक्वेशन मास स्प्रिंग सिस्टम ले लिया जाए, तो let, let, let taken mass spring system, यदि मास स्प्रिंग सिस्टम लिया जाए तो हम जानते हैं कि मास स्प्रिंग सिस्टम में हम लोग का इक्वेशन क्या होता है बेटा, F equal to minus K X, where K is the force constant and X is the displacement given to the spring mass system. तो F equal to minus K H, यदि डैम्पिंग प्रेजेंट हो, देखिए यदि डैम्पिंग प्रेजेंट है तो डैम्पिंग फोर्स ये है, और यदि डैम्पिंग नहीं है तो F equal to minus K X equation है। तो विथ डैम्पिंग क्या हो जाएगा, तो विथ डैम्पिंग, देखो बेटा बहुत ही सिंपल है सब कुछ, with damping equation, equation of damped oscillation, यदि डैम्पिंग भी प्रेजेंट हो तो क्या होगा, तो F equal to minus K X minus sum हो जाएगा उसका बी वी। ओके, तो this is the equation. Okay, this is the equation. हाँ बहुत ही simple, this is the equation of the damped oscillation. तो इक्वेशन बेटा किसका इक्वेशन है, इक्वेशन ऑफ डैम्प्ड ऑसिलेशन। तो सिंपलेस्ट फॉर्म में कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, F equal to minus K X minus B V. What is the B? तो B is the damping factor. B क्या है, damping. What is the B? B is the damping factor. तो F equal to minus K X minus B V, B is the damping factor. Okay, चलिए यहाँ तक हो गया। तो क्या पढ़ रहे हैं हम लोग, p100 physics, मैं S D P sir, p100 physics. Okay चले हो गया बेटा यहाँ तक, आगे बढ़ा जाए।
अब इसी को डिफरेंशियल फॉर्म में चेंज कर दीजिए। तो डिफरेंशियल फॉर्म में कैसे चेंज करेंगे देखिए, आइए। तो ये जो वीडियो है बेटा, ये लेक्चर आज का एपिसोड, तो फिलहाल हम लोग अभी Simple Harmonic Motion का ये आठवां एपिसोड है, यानी कि आठ लेक्चर हो चुका है इसमें, और सारे न्यूमेरिकल्स हंड्रेड परसेंट, हाँ हंड्रेड परसेंट तो नहीं कर सकते, नाइन्टी नाइन कह दिया जाए तो नाइन्टी नाइन परसेंट हम लोग न्यूमेरिकल्स बेटा हन-, आ, फिनिश कर चुके हैं, मैक्सिमम कर चुके हैं। जो भी कुछ बचा होगा फिर आएगा, फिर आएगा, फिर लिया जाएगा इसमें, लेकिन मैक्सिमम हो चुका है। और यहाँ से अब आगे नया हम लोग चैप्टर स्टार्ट करेंगे। तो नए चैप्टर में हम लोग दो चैप्टर पढ़ रहे हैं, एक तो हम लोग एस एच एम पढ़ चुके हैं तो अब वेव शुरू करेंगे, और दूसरा हम लोग च-, ये पढ़ रहे हैं हीट। तो हीट में हम लोग पढ़ चुके हैं transfer of heat, heat conduction. अब वहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर आने वाला है उसके बाद, ठीक है। और इस एपिसोड में लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल्स है आगे, बहुत ही बहुत ही बहुत ही। और जो न्यूमेरिकल पूरे एक पेज में सॉल्व होता है वह मैं अभी मैजिक बताने जा रहा हूँ आपको, देख करके मस्त हो जाएंगे आप लोग बिल्कुल ही ना, विशेष करके आईआईटी वाले बिल्कुल ही मस्त हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि वो क्वेश्चन बार बार आईआईटी में आते हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और मैं उसको अभी जादू बताऊंगा, एक लाइन में देखते ही सॉल्व हो जाएगा। चलिए ओके। और वो कौन सा न्यूमेरिकल? वही स्प्रिंग एंड पुली सिस्टम। फिलहाल अभी जो थोड़ा सा ये थ्योरी है इसको पढ़ लिया जाए कि होता क्या है। यहाँ पर आता है बार बार, यहाँ से क्वेश्चन आते हैं। तो चलो बेटा, तो equations of the damped oscillation, equation of damped oscillation क्या होते हैं? तो equation of damped oscillation is so much. अब रहा ये कि डिफरेंशियल इक्वेशन के फॉर्म में इसको कैसे लिखा जाए, तो के बस एक लाइन और आ जाइए। तो differential equation in the form of the differential equation how it can be written, तो आइए देखते हैं डिफरेंशियल इक्वेशन के फॉर्म में क्या है डिफरेंशियल इक्वेशन, आइए देखते हैं। जानते हैं हम लोग कि एफ है ना, तो एफ बराबर क्या होता है? एफ बराबर हम लिखते हैं M D two x, M D two x upon D T square लिखते हैं ना, इक्वल टू क्या, minus K x equal to minus K x minus B V. Yes, ऐसे लिख सकते हैं इस इक्वेशन, नो प्रॉब्लम। या इसको इधर ला दिया जाए तो M D two x upon D T square plus K x plus K x plus V V equal to zero. Okay, can be written like this. या ऐसे भी लिख सकते हैं, कैसे, D two x upon D T square plus K by M plus B by M V equal to zero. Okay, तो इसको भी कह सकते हैं, ये भी, ये सब के सब क्या है, तो differential equation of damped oscillation, differential Differential equation of damped, most important है, लिखने का तरीका बहुत ही सिंपल, नोट करिए फर्स्ट। तो differential equation of damped oscillation हो गया बेटा। आइए और आगे बढ़ते हैं। चलिए अब हट, यदि इसको सॉल्व किया जाए ना, देखिए यदि इसको सॉल्व किया जाए, इसको सॉल्व, ए डिफरेंशियल इक्वेशन इसको सॉल्व करना है, तो अब यहाँ पे सॉल्व में डिफरेंशियल इक्वेशन प्योर मैथमेटिक्स है, तो मैथ के बच्चे जानते होंगे इसको सॉल्व कैसे किया जाता है। लेकिन neet वाले बच्चे यहाँ पर आपको सॉल्व नहीं करना, सीधे बस एक इक्वेशन नोट कर लेना है आपको डायरेक्ट, इसे सॉल्व की जरूरत नहीं बेटा, डिफरेंशियल इक्वेशन इसको सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। तो आफ्टर द सॉल्विंग एक लाइन नोट कर दिए बेटा वहाँ पे, after solving this equation, after solving, solve करने की आपको जरूरत नहीं बेटा, आफ्टर सॉल्विंग दिस इक्वेशन क्या मिलेगा, डायरेक्ट लिखता हूं मैं। हम लोग को वैल्यू चाहिए x की डिस्प्लेसमेंट की, तो डिस्प्लेसमेंट x की वैल्यू कितनी आएगी, a e power minus b b t upon two m ना into cos omega dash t plus phi. Okay, तो this is the equation, this is the displacement. After solving this you will get this. तो x equal to a e power minus b t by two m cos omega dash t plus phi. Phi is the phase difference, phi is the phase difference. Okay, हो बेटा। चलिए हाँ, इसको डायरेक्ट आप नोट करिए, इस बात को थोड़ा सा याद कर लेना है यहाँ पर, हो गया। चलो बेटा अब जरा देखिएगा ये क्या है, तो अब लिख दीजिए वहाँ पर ये क्या है, एम्पलीट्यूड, एम्पलीट्यूड और ओमेगा डैश, ओमेगा डैश क्या बेटा, angular velocity of damped oscillator, ध्यान देंगे, angular velocity of the damped oscillator, और ये क्या है, amplitude of the damped oscillator. तो जो डैम्प ऑसिलेटर है और ये क्या है, डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट।
यह है displacement of, displacement of damp oscillator. तो डैम्प ऑसिलेटर का यह डिस्प्लेसमेंट हो गया। तो x equal to A e power minus B T by two M bracket में cos omega dash T plus phi हो गया। आइए अब जा देखना यहाँ पे भाई, मैं यदि कहूँ कि मैक्सिमम एम्पलीट्यूड की वैल्यू क्या होगी, तो जो मैक्सिमम एम्पलीट्यूड है वह यही होगा। This will the value of the maximum amplitude. क्यों? क्योंकि cos omega dash T plus phi का मान कॉस का, कॉस का फंक्शन है, तो कॉस का फंक्शन का मैक्सिमम मान कितना हो सकता है, वन। तो जो मैक्सिमम वैल्यू एक्स की आएगी वही एम्पलीट्यूड कहलाएगा। तो therefore what will be the amplitude, amplitude हुआ कितना, आइए देखते हैं एम्पलीट्यूड क्या होगा। तब इसके बाद हो गया, नोट कर लिया ना। देखिए maximum value of the amplitude will be how much. चलिए देखिए, व्हेन, व्हेन क्या cos omega dash T plus phi equal to one, यदि वन हो जाएगा ना, प्लस माइनस वन होगा तो दोनों साइड में होगा, तो बेटा तो amplitude will be maximum, amplitude will be max, amplitude will be max. और यहाँ पर ए नॉट लगा दें, इससे बेटर रहेगा, बेस्ट रहेगा बेटा। A naught peak value of the amplitude, this is the peak value of amplitude. तो A naught equal to peak value of amplitude, बराबर ना बेटा। एम्पलीट्यूड क्या होता है, फ्रीक्वेंसी क्या होती है, टाइम पीरियड क्या होता है ना, शुरू में सब लोग पढ़ चुके हैं हम लोग। तो ए नॉट देखो बेटा, तो एम्पलीट्यूड हुआ कितना, इक्वेशन क्या आएगा एम्पलीट्यूड का, A equal to A naught e power minus B T upon two M. This is the fantastic result, this this is the fantastic result. तो एम्पलीट्यूड ऑफ किसका amplitude, amplitude of damp oscillation, amplitude Amplitude of damped oscillator, ध्यान देना बेटा, amplitude of damped oscillator A equal to A naught E to the power minus B T by two M B. No, you know that what is the B? B is the damping factor, M is the mass of the, uh, oscillator and T is the time. A is the peak value, A is the amplitude. Okay, आइए और आगे बढ़ते बेटा, फास्ट नोट करते जाइए मेरे साथ। यह इक्वेशन आपके एग्जाम में कई बार खाली इक्वेशन ही पूछा आपके एग्जाम में, हो गया। चलो बेटा और आगे बढ़ते हैं हम लोग। हाँ, अब यहाँ पे जो ओमेगा डैश है बेटा, omega dash angular frequency of the oscillator, तो चलिए उसको भी निकाल लिया जाए। नहीं, पहले इसका इक्वेशन, पहले इसका ग्राफ बना दिया जाए। इसका ग्राफ बनाया जाए तो ग्राफ कैसा आएगा इसका, यदि इसका ग्राफ बनाया जाए तो इसका ग्राफ कैसे आएगा, चलिए देखा जाए। तो बेटा time T, displacement, displacement Y, amplitude, ध्यान देना है, ये हम लोग का ए नॉट है, ये हम लोगों का देखिएगा यह ए नॉट है, maximum value of the amplitude A naught है। तो जस्ट अगला हाफ साइकिल, जस्ट अगला half cycle that is some less than this, देखिए इससे थोड़ा छोटा होगा, देख रहे हैं ये, तो अब ये कुछ कम हो गया, छोटा हो गया एम्पलीट्यूड। तो एक जगह पर दिखा दीजिए, सब दिखाने की जरूरत नहीं है। इससे छोटा, अगला इससे छोटा, फिर इससे छोटा, फिर और छोटा, और छोटा, और छोटा। ओके, क्लियर हो गए। मीन्स कि देखिए time T, T by two, ये टी बाई टू, ये टी हो गया, ये टी कितना बन जाएगा, हाँ बेटा, T by two, A T, A हो गया टू टी, ए हो गया two T, three T, okay. तो देख रहे हैं हम लोग कि हर हाफ साइकिल में, हर हाफ साइकिल में देखिएगा, हर हाफ साइकिल में, हर हाफ साइकिल में देखिए, ये हाफ साइकिल में तो यह पहले हाफ साइकिल में ए नॉट था, तो अब ये मैं कहूँ कि ये वाला ना, ये वाला तो नाम कोई दे दिया जाए, ए वन यदि नाम दे दिया जाए तो A one less than A naught, A naught से कम है, यह एम्पलीट्यूड कम होगा। यदि इसको ऐसे ही नाम हम लोग ए टू दे दें तो A two will be less than A naught, A one, means continue decreases, continue decreases, amplitude continue decrease, A equal to A naught e power minus B T by two M, exponentially decreases, mind it, exponentially decreases. कहाँ पर जीरो हो जाएगा? तो जीरो होने में इनफाइनाइट टाइम लगेगा। ऐसे ही घटता चला जाए, यहाँ पे टच नहीं करना है, ऐसे ही ये घटता अभी चला जाएगा। तो exponentially decreases, amplitude exponentially decreases continuously. हम जानते हैं कि जब एम्पलीट्यूड घटेगा तो फ्रीक्वेंसी भी घटेगी, एम्पलीट्यूड घटेगा तो फ्रीक्वेंसी भी, क्यों? क्योंकि एम-, आ, जब एम्पलीट्यूड घटेगा तो काइनेटिक एनर्जी घटेगी, क्योंकि kinetic energy half M, half M A square होती है, यानी कि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एम्पलीट्यूड का स्क्वायर होती है, वो भी घटेगा। ओके, तब जा देखिए एनर्जी, काइनेटिक एनर्जी कैसे चेंज होगी। चलिए यहाँ पर, हाँ हो गया, बना, बन गया, चलिए ऊपर लिखता हूँ, आइए। हाँ बेटा, बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन, एम्पलीट्यूड, यहाँ न्यूमेरिकल आता है, इस पर, इस पर न्यूमेरिकल आएगा। हाँ, अब ये तो एम्पलीट्यूड हो गया, अब काइनेटिक एनर्जी कैसे वेरी करेगी, आइए देखा जाए। Kinetic energy half K A square e power minus B T upon M. Okay, तो this is the kinetic energy of damp oscillation. ठीक, अब इसी को हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं ना, E equal to E naught e power minus B T upon M, ऐसे भी लिख सकते हैं इसको। क्लियर? चलिए, तो ये था हम लोगों का एनर्जी।
हो गया बेटा, चलो और आगे। तो ये था, तो क्या क्या देखे हम लोग, तो नंबर एक Simple Harmonic Motion क्या होता है ये आप अच्छी तरह से जानते हो। पीरियाडिक मोशन क्या होता है अच्छी तरह से गजब का पढ़ चुके हो बेटा पीछे। ऑसिलेटरी मोशन क्या होता है, फर्स्ट क्लास तैयार हो गया आपका। Simple Harmonic Motion क्या होता है, बहुत सारे एग्जाम्पल्स लेकर के न्यूमेरिकल में सॉल्व किया। सेवन एपिसोड हमने पढ़ाया आपको Simple Harmonic Motion, आसान से आसान न्यूमेरिकल और टफ से टफ न्यूमेरिकल, और अभी कंटिन्यू प्रोसेस में भी चल ही रहा है। हाँ, तो अब इससे ज़्यादा क्या पढ़ना है, वह सब कुछ हो चुका है। हाँ, पूरा आप नंबर वन से Simple Harmonic Motion part one से लेकर के पार्ट एट तक खूब ज़बरदस्त अच्छी तरह से पढ़ डालिएगा, एक भी लाइन छूटे नहीं, एक भी न्यूमेरिकल छूटे नहीं, क्योंकि अब इसके बाद वेव शुरू होगा। तो इस वाले पोर्शन में वेव शुरू होगा और उधर पढ़ा रहा हूँ आपको हीट एंड थर्मोडायनामिक्स। क्लियर? चलो बेटा आ जाओ। अब देखिए जैसा, तो यहाँ पर डैम्प, तो सबसे पहले देखिए इतनी बातें तैयार हो गई होंगी आपकी, तैयार हो जानी चाहिए। डैम्प ऑसिलेशन क्या होता है, बस एक लाइन बोल दीजिए कि जब भी कहीं पर कोई भी ऑसिलेशन किसी भी फ्रिक्शन फोर्स के इन्फ्लुएंस में होता है तो उसी को हम लोग डैम्प ऑसिलेशन कहते हैं। डैम्प ऑसिलेशन का इक्वेशन क्या होता है, तो अभी अभी देखा डैम्प ऑसिलेशन का इक्वेशन कैसे बनाया हूँ, उसका इक्वेशन क्या होता है, जब उसको सॉल्व करते हैं तो डिस्प्लेसमेंट एक्स बराबर क्या होता है, अभी अभी देखा एक्स बराबर क्या होता है। ठीक, अब वहाँ देखें कि जब एक्स बराबर निकालिए आपने तो जानते हैं एक्स डिस्प्लेसमेंट है और मैक्सिमम जो डिस्प्लेसमेंट था उसे एम्पलीट्यूड कहते हैं, तो वह एक्सपोनेंशियली वेरी कर रहा है, तो एम्पलीट्यूड एक्सपोनेंशियली वेरी कर रहा है तो उसकी एनर्जी भी एक्सपोनेंशियली वेरी कर रही है। तो कैसे एम्पलीट्यूड वेरी कर रहा है, काइनेटिक एनर्जी उसकी कैसे वेरी कर रही है, तो ये भी क्लियर हो गया, याद हो जाएगा फर्स्ट क्लास। चलिए, तो सीधे सीधे ऐसा यहाँ से इक्वेशन पूछता है। अब उसका ग्राफ क्या है, तो देख लिया आप ग्राफ उसका कैसे होता है डैम्प ऑसिलेशन का। अगला पॉइंट, अब पॉइंट यह है कि जो डैम्प ऑसिलेटर है उसकी फ्रीक्वेंसी क्या होती है। तो देखे होंगे ओमेगा डैश अभी कास ब्रैकेट के अंदर omega dash T plus phi था, तो ओमेगा डैश क्या है, ओमेगा डैश है डैम्प ऑसिलेशन की एंगुलर फ्रीक्वेंसी। तो आइए देखा जाए डैम्प ऑसिलेशन की एंगुलर फ्रीक्वेंसी क्या होती है। अगला पॉइंट, अगला point, angular frequency of the damp oscillation. आइए, तो angular, angular frequency of damp oscillation, Angular frequency of damped oscillator, तो हम लोग अभी भी देखे हैं ओमेगा डैश आता था ना, ओमेगा डैश बराबर कितना था बेटा, under root K by M minus B by two M का whole square. Okay, this is the angular frequency. Omega dash equal to K by M minus B by two M का होल स्क्वायर, ये है एंगुलर फ्रीक्वेंसी। हाँ, ये प्रूफ नहीं करना आपको, ये बस वैल्यू याद रखिएगा यहाँ पर, आपके लेवल पर बस इतना ही है बेटा, है ना। चलो, और मैं कहूँ कि टाइम पीरियड क्या होता है, टाइम पीरियड, तो यदि आपको टाइम पीरियड निकालना हो, ओमेगा डैश की वैल्यू पता हो, तो जानते हैं कि टू पाई अपान ओमेगा डैश होता है, तो लिख सकते हैं टी बराबर टू पाई अपान क्या, omega dash means under root K upon M minus B by two M का स्क्वायर। तो this is the time period. Okay, fantastic. तो बस यही चीज़ें आपको यहाँ पर याद करनी है बेटा, इससे ज़्यादा आपको नहीं चाहिए। हो गया, चलो हटा। और हम्म, हाँ, नोट कर लें फर्स्ट क्लास। अब देखे होंगे कि जो एल सी आर सर्किट है, एक एग्जाम्पल इसका मैं कहूँ कि कोई एल सी आर में कोई इसका एग्जाम्पल है कि नहीं डैम्पिंग का, तो एक लाइन नोट कर लीजिए, L C R parallel resonance circuit. हाँ, हो गया, नोट कर लिया इसको। तो एक लाइन लिख दीजिए, फॉर एग्जांपल एक लाइन लिख दीजिए, यहीं पर उसको नोट कर लीजिए, हालांकि वहाँ पर पढ़े हैं उसको आप एल सी आर सर्किट में। चलो देखो, तो in example, example in parallel L C R circuit, in parallel L C R circuit, तो पैरेलल एल सी आर सर्किट में ना, पैरेलल एल सी आर सर्किट में एग्जाम्पल किसका है, parallel L C R circuit example है डैम्प्ड ऑसिलेटर का, और वहाँ पर ओमेगा की वैल्यू आती है बेटा, ओमेगा की वैल्यू आती है under root one upon L C, जानते हैं होता ही है, Omega equal to one upon L C होता ही है। अरे ये वाला फार्मूला आपको याद होगा, कौन सा फार्मूला बेटा? एन बराबर one upon two pi one upon under root L C, याद आ रहा है ना बेटा? ये वही वाला फार्मूला है, ये एन के फॉर्म में, फ्रीक्वेंसी के फॉर्म में है ना बेटा, फ्रीक्वेंसी आ, यही टू पाई एफ कर दिया, ओमेगा बन जाएगा। तो one by L C minus R by R by two L का होल स्क्वायर। तो ये है बेटा damp oscillator, L C R parallel resonance ना, पैरेलल एल सी आर सर्किट में डैम्प ऑसिलेटर की जैसे वर्क करता है जब ओमेगा की वैल्यू ये आती है, that is the example of the damp oscillator. This is also the example of damp oscillator. और जब डैम्पिंग नहीं होती है तो फ्रीक्वेंसी कितनी होती है? ये होती है, ये है विदाउट डैम्पिंग, विदाउट डैम्पिंग। यदि डैम्पिंग बिल्कुल ना रहे ना, डैम्पिंग बिल्कुल ना रहे तब ये होता है बेटा। ओके चलो, हाँ यहाँ पे दो, इसमें दो नहीं आता बेटा, बी बाई टू एम में आता है, यहाँ नहीं आता, आर बाई एल का होल स्क्वायर। ओके फैंटास्टिक। तो ये है ओमेगा की वैल्यू। एग्जाम्पल है एक डैम्प ऑसिलेशन का। और अगला पॉइंट अब है हम लोगों का फोर्स्ड ऑसिलेशन। हो गया बेटा, चलिए हाँ मेन मेन बातें याद रहे आपको, मेन मेन बातें याद है आपको, ये प्रूफ नहीं करना है ना, कहीं पर भी कोई भी यहाँ पर प्रूफ नहीं है। डैम, आ, जो डैम्पिंग वाला पोर्शन बेटा वो आपको खाली बस इतना याद है, द बेस्ट आपके लिए, आपके लेवल पे इसका प्रूफ नहीं है। हाँ अब आ जाइए एक और एग्जांपल ले लूँ यहाँ पर। चलिए अब है टॉपिक हम लोग का, हाँ बेटा अब है हम लोग टॉपिक कि फोर्स्ड ऑसिलेशन क्या होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट, बार बार आपसे क्वेश्चन पूछता है कि फोर्स्ड ऑसिलेशन क्या होता है, बार बार एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि फोर्स्ड ऑसिलेशन क्या होता है। चलिए आ जाइए, पहले हेडिंग डाल दीजिए, फोर्स्ड ऑसिलेशन। फोर्स्ड ऑसिलेशन क्या होता है बेटा, फोर्स्ड ऑसिलेशन क्या होता है। चलिए कहीं पर भी कोई भी, कहीं पर भी कोई भी, तो एक लाइन पहले मेंशन कर दीजिए कि when, when any oscillation, is taking place when any oscillation. देखिए NEET अभी अभी NEET 2022 में यही क्वेश्चन आया हुआ है और वहाँ पर थ्योरी बना करके मीन्स स्टेटमेंट बना करके दे दिया गया था और डीप क्वेश्चन पूछा था, डीप क्वेश्चन पूछा था क्या कि फोर्स्ड ऑसिलेशन में होता क्या है। तो मैं अभी जो समझाने जा रहा हूँ आपको ये आया हुआ है। तो क्या अब बताइए कि क्या हल्का फुल्के पढ़ाई से काम चलने वाला है? नहीं। और क्या कोई टॉपिक छोड़ के निकल जाए, सिंपल हाई मोशन वाले या पढ़े हुए हैं, डैम्पिंग नहीं पढ़े हुए हैं, या फोर्स्ड ऑसिलेशन नहीं पढ़े हुए हैं, तो क्या काम चलने वाला है? नहीं ना। इसी को कहते हैं मेंटेन्ड ऑसिलेशन भी कहते हैं इसी को। फोर्स्ड ऑसिलेशन या मेंटेन्ड ऑसिलेशन दोनों लगभग एक ही चीज़ें होती है। होता है क्या बेटा, मैं बता रहा हूँ आपको, आ जाइए, बहुत ही आसान है सब कुछ ना, बिल्कुल ही बहुत ही आसान है सब कुछ। चलिए तो पहले एक लाइन का डेफिनेशन लिख अपने याद करने के लिए लिख लीजिए कि when any oscillation is taking place in the influence of, in the influence of any external periodic force, any external periodic force which, जो क्या कर रहा हो, which support the motion oscillation, जो कि, जो कि ऑसिलेशन का सपोर्ट करा, विरोध नहीं। फ्रिक्शन वाला तो विरोध करता है ना, तो डैम्पिंग बन जाता है। और यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, सपोर्ट कर रहा हो। देखिए तो सपोर्ट कर रहा हो, तो for which support the oscillation, that, that is called, ऐसे ही को क्या बोलते हैं, that is called forced oscillation. तो that is known as the forced oscillation. Means कोई भी ऑसिलेशन ऐसा हो कि जो किसी एक्सटर्नल, कोई भी ऑसिलेशन ऐसा हो कि जो किसी एक्सटर्नल पीरियाडिक फोर्स के इन्फ्लुएंस में एग्जिस्ट कर रहा हो, हो रहा हो, तो आप कहेंगे कि वही है क्या, फोर्स्ड ऑसिलेशन, उसी को कहेंगे forced oscillation. Okay, for example, बहुत अच्छा एग्जाम्पल जो आप खुद ही किए होंगे, नहीं किए होंगे तो ज़रूर देखे होंगे। क्या बच्चे को झूला झूलते हुए देखे? पार्क में डेली देखते होंगे, किसी पार्क में गए होंगे तो ज़रूर देखे होंगे। देखते होंगे तो वहाँ होता क्या है कि एक बच्चा जैसे मान लीजिए झूला झूल रहा है, हाँ, ऐसे तो खींचे हम, छोड़ दिए, छोड़ दिए। देखते होंगे धीरे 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 उसका एम्पलीट्यूड घट रहा होता है, है? यानी कि जो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट है वो घट रहा होता है ना। तो पहले दूर तक जा रहा था, छोड़ दीजिए, आप चुपचाप खड़े हो जाइए, एक बार खींच के छोड़ दिया तो देखे होंगे कि उसका, उसका डिस्प्लेसमेंट यानी कि उसका एम्पलीट्यूड घट रहा है, कंटिन्यू घटता जा रहा है। क्यों? एयर का फ्रिक्शन है। आप प्लस झूला जहाँ पे बंधा हुआ है, जो एक्सिस उसकी है, वहाँ पर भी फ्रिक्शन है। तो आइडिया की बात करते हैं तो हम कहते हैं कि फ्रिक्शन कहीं नहीं है, लेकिन यहाँ तो ऑलरेडी फ्रिक्शन है ना, वहाँ पर भी जो एक्सिस है जिस पर ऊपर रस्सी लिपटी हुई है वहाँ भी फ्रिक्शन हो रहा है, और एयर का फ्रिक्शन है। जैसे बच्चा बैठा हुआ है तो उस पर उसका मीन्स पूरे झूले का, अ, जो हवा का फ्रिक्शन लग रहा है उस पर, तो एयर का फ्रिक्शन है, और जानते हैं फ्रिक्शन उतना ही ज़्यादा लगेगा, यानी कि डैम्पिंग फोर्स, फ्रिक्शन का डैम्पिंग फोर्स है, और damping force directly proportional to the velocity. तो जितना तेज़ी से वेलोसिटी, जितना तेज़ वेलोसिटी होगी उतना ही ज़्यादा फ्रिक्शन फोर्स लगेगा, है, उतना ही ज़्यादा अपोजिशन फोर्स लगेगा, और झूले का एम्पलीट्यूड घटता जाएगा, कंटिन्यू, कंटिन्यू डिक्रीज करेगा, कंटिन्यू डिक्रीज करेगा। तो क्या बोलते हैं इसको? ऐसे, तो इसको क्या बोलेंगे? तो इसको हम लोग कहते हैं, ऐसे को कहते हैं, इसको कहते हैं हम लोग डैम्पिंग। लेकिन अब वहीं पर इसका दूसरा फॉर्म, क्या, क्या दूसरा फॉर्म? तो देखते होंगे कि जो झूला झूला रहा होता है, बाहर खड़ा रहता है, जब देखता है कि वो धीमा हो रहा है तो हल्का सा फिर पुश कर देता है उसको, तो पुश कर देता है तो फिर उतनी ही दूर जाने लगता है, फिर उतने ही दूर चला गया, फिर आया फिर पुश किया, फिर आया फिर पुश किया, फिर आया फिर पुश किया। यानी कि इतना ज़्यादा आप फोर्स लगाइए कि वह बार बार वहाँ तक पहुँच जाए। जितना कमी हो रही है उतना ही हम फिर यहाँ से दे दे रहे हैं उसको फोर्स, यानी कि हम सपोर्ट कर रहे हैं ना, उसी के दिशा में हम फोर्स दे रहे हैं, तो हम सपोर्ट कर रहे हैं। देखिए फिर उतना ही दे दिया, दोबारा आया फिर उतना ही दे दिया, तीसरी बार आया फिर उतना ही दे दिया, चौथी बार आया फिर उतना ही दे दिया। यानी कि यह ऑसिलेशन किसके इन्फ्लुएंस में हो रहा है? एक पीरियाडिक फोर्स। तो मेरे हैंड के द्वारा एक पीरियाडिक फोर्स लगा हुआ उस झूले पर, तो ये एक्सटर्नल फोर्स हुआ ना, और चूंकि फिक्स टाइम पर हो रहा है, मैक्सिमम हो रहा है, मिनिमम हो रहा है, हाँ, हाँ मैक्सिमम हो रहा है, मिनिमम हो रहा है, फिक्स टाइम पर हो रहा है, फिक्स टाइम पर हो रहा है। एक आदमी इधर खड़ा, मान एक आदमी उधर भी खड़ा हुआ है, उधर जा रहा है तो उधर से दे रहा है, इधर आ रहा है तो इधर से दे रहा है।
तो दोनों तरफ से हो रहा है, दोनों तरफ से फोर्स लग रहा है, तो यह किसी एक्सटर्नल फोर्स के इन्फ्लुएंस में हो गया ना। तो जब कभी भी ऐसा ऑसिलेशन कोई भी हो रहा हो कि जो एक्सटर्नल पीरियाडिक फोर्स के इन्फ्लुएंस में हो, तो ऐसे को कहते हैं फोर्स्ड ऑसिलेशन। क्या बोलते हैं इसी को? Forced oscillation. और कहते हैं कि मेंटेन्ड ऑसिलेशन क्या होते हैं, तो मेंटेन्ड ऑसिलेशन यही फोर्स्ड ऑसिलेशन ही मेंटेन्ड ऑसिलेशन है। अंतर मात्र यह है कि उसमें एनर्जी सप्लाई की जाती है और इसमें फोर्स, इसमें फोर्स सप्लाई किया जाता है। मीन्स कि अब जैसे मान लीजिए कोई ऑसिलेशन है, कोई ऑसिलेशन हो रहा है, कोई ऑसिलेशन हो रहा है, तो चूंकि एनसीईआरटी में मेंटेन्ड ऑसिलेशन का जिक्र नहीं कहीं किया हुआ है, लेकिन आप जानते रहिए। तो जैसे मान लीजिए कि एक ऑसिलेशन में जितनी एनर्जी लॉस हुई उतनी एनर्जी हम कहीं से दे दें, सप्लाई कर दें, तो यदि उतनी एनर्जी वो पा गया तो फिर अपने एम्पलीट्यूड को मेंटेन कर लेगा, फिर जितना कम हुआ फिर उतना पा गया। तो ऐसे ऑसिलेशन जब एनर्जी जितनी एक साइकिल में, हाफ साइकिल ले लीजिए, तो हाफ साइकिल में जितनी एनर्जी लॉस हुई, हाफ साइकिल में जितनी एनर्जी लॉस हुई, यदि उतनी एनर्जी उसको हर हाफ साइकिल में प्रोवाइड कर दी जाए तो वह एनर्जी का लॉस नहीं रहेगा, एम्पलीट्यूड मेंटेन रहेगा। तो इसे कहते हैं मेंटेन्ड ऑसिलेशन। क्या बोलते हैं? फिर से बोलिए, हाँ बोलिए, मेंटेन्ड ऑसिलेशन। जब फोर्स बाहर से हम दे रहे होते हैं तो क्या बोलते हैं? Forced oscillation. And now the point, what is the forced oscillation. अब जैसा देखिए कुछ और एग्जाम्पल लेते हैं। ये तो झूला का एग्जाम्पल ले लिया। बार बार अभी देखिए आपके NEET एग्जाम में आया हुआ है 2022, NEET एग्जाम 2022 में क्वेश्चन पूछा था वहाँ, थ्योरेटिकल क्वेश्चंस थे, चार स्टेटमेंट दिए हुए थे, इसमें से कौन सा सही है शायद ये आपको बताना था। जैसे मान लीजिए कि हम लोग एक ट्यूनिंग फोर्क ले लें और एक ट्यूनिंग फोर्क, ट्यूनिंग फोर्क ले लिया, आपको इंटर की किताबों में आपको लिखा हुआ है एग्जाम्पल। ट्यूनिंग फोर्क ले लिया, उसे पैड पे जर्क दिया, वाइब्रेट कराया और वाइब्रेट कर रहा, उसी प्रॉन्ज वाइब्रेट कर रही है ट्यूनिंग फोर्क की, और उसको किसी टेबल पे रख दिया। तो उसका मैकेनिज्म पूछा था कि रख देते हैं तो क्या होता है, रख देते हैं तो क्या होता है। और एनसीईआरटी की किताब में ये साफ-साफ लाइन आपको लिखी गई है, इसीलिए उसी लाइन को बना करके उसने क्या पूछ दिया, एनटीए वालों ने एक क्वेश्चन पूछ दिया आपसे। तो फिलहाल अब उसमें क्या होता है तो मैं उसको डिस्कस कर रहा हूँ। NEET 2022 का जानते हैं कि p100 physics, NEET 2022 का इंडिया में सबसे फास्ट, सबसे पहले सॉल्व करने वाला मैं हूँ, और वह आपको जिस दिन एग्ज़ाम हुआ था ठीक उसी दिन शाम को 8 बजे के आसपास यूट्यूब पर p100 physics पर लोड हो गया था।
सारे बच्चों ने देखा, आप देखे हैं या नहीं, वहाँ पे पूरा साल एक बार जरूर देख डालिएगा, पूरा बहुत अच्छा सॉल्व दिया हुआ है। 50 क्वेश्चंस है, फिफ्थ इंडिया में सबसे पहले सॉल्व करके मैं उसको, अ, डाला था यूट्यूब पर आप लोगों के लिए कि आपको जल्दी से जल्दी मिल जाए अपना सोल्यूशन। फिर आप ओके कमान, फिर आएगा इस साल, फिर ऐसे ही होगा। I I T, I I I I T का पेपर जल्दी मिल नहीं पाता है, सही क्वेश्चन मिल नहीं पाते हैं, बच्चे बता नहीं पाते हैं क्योंकि पेपर रहता नहीं है। लेकिन neet का पेपर तुरंत मिलता है, एग्जाम के एक घंटे के अंदर ही पेपर मिल जाता है, तो 10 मिनट के अंदर सॉल्व कर करके यूट्यूब पर फिर लोड हो जाएगा ना। इस साल फिर होगा 2023 में, फिर वैसे ही होगा। फिर आप ओके कमान, तो आप जरूर देखिएगा सॉल्व ना। 2021 का साल है, 2022 का साल है, बाकी साल का अभी जो, आ, पेपर्स हैं वो साल मिलेगा आपको, आपके एग्जाम के पहले सब कुछ मिल जाएगा आपको। फिलहाल हम बात कर रहे थे बेटा फोर्स्ड ऑसिलेशन की, तो मेंटेन्ड ऑसिलेशन आप क्लियर हो गए, फोर्स्ड ऑसिलेशन आप क्लियर हो गए। फोर्स्ड ऑसिलेशन, तो फोर्स्ड ऑसिलेशन का इक्वेशन क्या होता है? अब यहाँ तो neet में जो पूछा गया वो क्वेश्चन क्या डिस्कस कर दें पहले। एक ट्यूनिंग फोर्क लिया आपने, जर्क दिया, पैड पर मारा, ऑसिलेट कर रहा है वह, वह ऑसिलेट कर रहा है, और उसको आपने एक टेबल पे रख दिया। जानते हैं कि हर वस्तु की अपनी फ्रीक्वेंसी होती है, हर वस्तु की अपनी फ्रीक्वेंसी होती है, हाँ पक्का, हर वस्तु की अपनी फ्रीक्वेंसी होती है। हम्म? हाँ, आपकी अपनी फ्रीक्वेंसी है, हमारी अपनी फ्रीक्वेंसी है, इस बिल्डिंग की अपनी फ्रीक्वेंसी है, कोई भी सामान टेबल वगैरह जो भी देख रहे हैं उसकी अपनी फ्रीक्वेंसी है। दुनिया की कोई ऐसी वस्तु नहीं है कि जो वाइब्रेट नहीं है, वाइब्रेट नहीं कर रही है। और जब वाइब्रेशन नहीं हो रहा होता तो जानते ही हैं क्या होता है। <laughs> हार्ट का Simple Harmonic Motion वाला जो ग्राफ न बने, हाँ हाँ, जो ग्राफ बन रहा होता P Q R S T जो वेव बनती हैं, तो यदि वह हार्ट का न बन रहा हो, P Q R S T न बन रहा हो, तो क्या होगा जानते हैं, फ्लैट हो जाए तो जानते हैं क्या होता है, हाँ? तो दुनिया का पूरा यूनिवर्स, पूरा ब्रह्मांड, सन, मून, सभी प्लैनेट, सब कुछ, हर स्टार, सब कुछ, सब वाइब्रेशन में है, वाइब्रेशन में है। और अब सवाल यहाँ पे एक आता है, पॉइंट आता है कि रिजोनेंस क्या होता है, जो हम लोग पढ़ेंगे अभी आगे वेव एंड ऑसिलेशन में पढ़ेंगे हम लोग। रिजोनेंस वगैरह क्या होता है ना, वहाँ पर भी टी-, ये जो, आ, क्लोज्ड जो ऑर्गन पाइप होते हैं, जो ओपन ऑर्गन पाइप होते हैं, अभी पढ़ा जाएगा ऐसा बाद में रिजोनेंस वगैरह। तो रिजोनेंस क्या होता है, तो जब कभी भी अप्लाइड फ्रीक्वेंसी किसी वस्तु के नेचुरल फ्रीक्वेंसी की बराबर हो जाती है या उसका इंटीग्रल मल्टीपल हो जाता है, तो उस इक्व-, उस, उस, अ, स्टेट को रिजोनेंस कहते हैं। यानी क्या कहेंगे आप कि natural frequency equal to applied frequency, तो उसे रिजोनेंस कहते हैं। That is known as the resonance. And at the time of resonance, and at the time of resonance, resultant amplitude of the body increases and it becomes minimum 2 times.
Amplitude becomes minimum 2 times, and since you know energy or intensity is directly proportional to the amplitude square, and therefore since the amplitude becomes twice, therefore the energy becomes or intensity becomes 4 times. तो एनर्जी 4 गुना हो जाती है। यही रीजन है कि जब आर्मी वाले गुजर रहे होते हैं किसी पुल से, पुल पर से, ब्रिज पर से गुजर रहे होते हैं, तो कहा जाता है कि फ्लैग मार्च करते समय न चले, मतलब कि सबका कदम एक साथ ना ऊपर नीचे ना हो, तो एट रैंडम हो, ताकि वहाँ पर रिजोनेंस सेटअप एक कोई एक कोई फ्रीक्वेंसी सेटअप ना होने पाए। क्यों? क्योंकि ऐसा हो सकता है कि वह जो फ्रीक्वेंसी है वो ब्रिज के फ्रीक्वेंसी के बराबर हो जाए या उसका इंटीग्रल मल्टीपल हो जाए। ऐसे सिचुएशन में क्या होगा, ऐसे सिचुएशन में रिजोनेंस सेटअप हो जाएगा, और जब रिजोनेंस सबके कदम एक साथ उठेंगे, एक साथ गिरेंगे, एक साथ उठेंगे, एक साथ गिरेंगे आर्मी वालों के, तो एक फ्रीक्वेंसी वहाँ पर सेटअप होगी, और जो फ्रीक्वेंसी होगी वह उसके ब्रिज के फ्रीक्वेंसी के ब्रिज, ब्रिज की फ्रीक्वेंसी के बराबर हो सकती है या उसका इंटीग्रल मल्टीपल हो सकती है। परिणाम क्या होगा? परिणाम ये होगा कि ब्रिज क्रैक कर जाएगा, ब्रिज क्रैक कर जाएगा। तो इसलिए कहा जाता है कि आर्मी वाले जब भी किसी ब्रिज से पास कर रहे होते हैं तो वह, वह फ्लैग मार्च करते हुए ना पास करें। क्लियर? चलो बेटा अब जरा देखिए, तो मीन्स कि जब भी, तो यहाँ पर यहाँ क्या क्लियर हुआ कि रिजोनेंस क्या होता है। तो what is the resonance, Hindi में कहते हैं अनुनाद। तो रिजोनेंस होता क्या है? तो रिजोनेंस, रिजोनेंस वह अवस्था होती है जब एक्सटर्नल फ्रीक्वेंसी, जैसे अब आर्मी वाली फ्रीक्वेंसी एक्सटर्नल हो गई, अब ब्रिज की फ्रीक्वेंसी नेचुरल हो गई, दोनों बराबर हो गए, दोनों बराबर हो गए तो रिजोनेंस हो गया। अब यहाँ मैं इस, इस रूम में, इस रूम में, रूम की अपनी फ्रीक्वेंसी होगी, क्लोज्ड है मान लीजिए, बाहर से, बाहर से कोई डिस्टर्बेंस नहीं है। यदि यह क्लोज है तो इसकी अपनी फ्रीक्वेंसी होगी, मैं बोल रहा हूँ तो मेरी अपनी फ्रीक्वेंसी है, दोनों फ्रीक्वेंसी आपस में मैच करेंगी तो एक लाउड साउंड सुनाई देगा, एम्पलीट्यूड बढ़ जाएगा, रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड बढ़ जाएगा, तो उसे कहेंगे कि रिजोनेंस सेटअप हो गया। यहाँ पे चाय पी करके रखी है गिलास, तो एक ऐसा अवस्था हो सकता है कि मैं यदि ऐसे बोल रहा हूँ, लेक्चर दे रहा हूँ, तो हमारी जो वॉइस है इसकी फ्रीक्वेंसी और जो ग्लास, ग्लास के अंदर जो एयर भरा हुआ है उसमें कुछ नहीं, खाली गिलास रखा हुआ है तो उसमें एक एयर भरा हुआ है, तो एयर जो भरा हुआ है ग्लास के अंदर उसकी फ्रीक्वेंसी और हमारी फ्रीक्वेंसी दोनों मैच कर जाएगी, मैच कर जाएगी तो अभी गिलास अपने आप पूरा या चट दे, हाँ तुरंत चटाचट टूट जाएगा, तुरंत टूट जाएगा। तो इसे कहते हैं रिजोनेंस। जैसे मान लीजिए कि जब भी हम लोग कभी भी कोई भी मंत्र का उच्चारण कर रहे होते हैं, या कहीं पर भी देखते होंगे कि पूजा या पाठ हो रहा होता है, कहीं पर भी ना ज़्यादा लोग मिल करके मंत्र का उच्चारण कर रहे होते हैं, तो सभी लोग एक साथ उच्चारण कर रहे होते हैं, सबका प्रोनाउंसिएशन शुद्ध होना चाहिए, एक साथ होना चाहिए, वो बहुत इफेक्टिव होता है। क्यों?
क्योंकि जब एक, एक साथ होगा तो एक फ्रीक्वेंसी होगी, जब एक फ्रीक्वेंसी होगी तो जिसके लिए कर रहे होंगे उसकी फ्रीक्वेंसी से मैच कर जाएगा, या तो उसका इंटीग्रल मल्टीपल होगा, और जब इंटीग्रल मल्टीपल होगा तो वही तो वहाँ पर क्या होगा, एनर्जी यानी कि प्रभावी जो उसे कहते हैं कि मतलब वो कितना प्रभावी है, तो वह ज़्यादा प्रभावी, चार गुना प्रभावी हो जाएगा। ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं। आप कहते हैं रिजोनेंस की बात, आप कहते हैं जैसे कि अकबर के दरबार में तानसेन, तानसेन चिड़िया को अपनी, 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 अ, म्यूजिक से, अ, आ, बारिश करा देता था या आग जला देता था या पत्थर पिघला देता था, तो सब का सब किसका एग्जाम्पल था, रिजोनेंस। अब वह क्या किया था, रियाज यानी practice. Practice makes man perfect, कुछ भी असंभव नहीं होता है। प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट, कुछ भी असंभव नहीं होता है। तो वह करता था, प्रैक्टिस था उसके पास, वो करता था, वो जानता था कि इस फ्रीक्वेंसी पर ये चीज़ हो जाएगी। तो चूँकि इतना प्रैक्टिस था उनका, उनको पता था कि इस फ्रीक्वेंसी पर ये हो जाएगा, तो उस फ्रीक्वेंसी पर वो अपनी म्यूजिक को लाते थे और ऑटोमेटिक वो चीज़ें होती थी। बादल अपने आप घेर लेते थे, बारिश अपने आप होती थी, पत्थर अपने आप पिघलते थे, दीपक अपने आप, हाँ दीपक राग था एक, तो दीपक अपने आप जलता था, सब कुछ होता था। और आज भी सब कुछ हो जाएगा, आज भी सब कुछ कर सकता है, बशर्ते कि उतना प्रैक्टिस करने वाला चाहिए। और बेटा, तो दिस इज द physics. क्या पढ़ रहे हैं, p100physics. This is the forced oscillation. तो मैं यहाँ पे बता रहा हूँ कि yes, what is the forced oscillation. Forced oscillation क्या है, तो बहुत सारे एग्जाम्पल आपको बता दिया, हिस्ट्री से लेकर के मिलिट्री तक का बहुत सारे एग्जाम्पल्स आपको बता दिया। लेकिन जो neet में जिस एग्जाम्पल का पूछा हम उसकी डिस्कस कर रहे हैं। अब चलते हैं फिर से, आपने ट्यूनिंग फोर्क लिया, आपने ट्यूनिंग फोर्क लिया, जग दिया यानी कि उसको बजाया आपने, वाइब्रेट कराया और ला करके आपने क्या किया, आप टेबल पे रख दिया उसको, टेबल पे कहीं पर भी कोई भी जगह है उस पर, इस पर खड़ा कर दीजिए उसको। मान लिया आपने खड़ा कर दिया उसको, व्हाट विल हैपन, होगा क्या, तो होगा क्या, तो होता यह है, माइंड इट, हो, होता यह है कि पहले डिस्टर्ब ऑसिलेशन हो रहा होता है, यानी कि फ्रीक्वेंसी एम्पलीट्यूड फिक्स नहीं हो रहे होते हैं, पहले डिस्टर्ब ऑसिलेशन हो रहा होता है, यानी कि जो पहले, पहले रिजोनेंस सेटअप होने के पहले, तो रिजोनेंस सेटअप होने के पहले जो ऑसिलेशन हो रहे होते हैं वह एग्जैक्ट नहीं हो रहे होते हैं, कुछ इस टाइप के हो रहे होते हैं, कुछ इस टाइप के हो रहे होते हैं, कुछ इस टाइप के हो रहे होते हैं। तो दिस इज द ना, this is the diagram at that time before setting the, before setting the resonance. जब रिजोनेंस सेट नहीं हुआ रहता है तो उसके पहले का क्या केस होता है, तो उसके पहले का सिचुएशन ये हो रहा होता है, कुछ इस टाइप से हो रहा है, डिस्टर्ब ऑसिलेशन हो रहे होते हैं। क्यों? क्योंकि वहाँ पर दो फ्रीक्वेंसी हैं, दो एम्पलीट्यूड हैं, दोनों का सुपरपोजिशन हो रहा होता है। किसका किसका, एक वह टेबल और दूसरा यह ट्यूनिंग फोर्क। तो दोनों की फ्रीक्वेंसी, दोनों का एम्पलीट्यूड दोनों का सुपरपोजिशन हो रहा होता है। तो कहीं पर भी कोई भी फाइन, फाइनल ग्राफ नहीं आता उसका, उसे कहते हैं वो तो वह डिस्टर्ब ऑसिलेशन हो रहा होता है उस समय। एक अवस्था ऐसा आता है, ऐसा होता क्यों है? बहुत सिंपल सी बात है कि जैसे मान लीजिए अभी हम दो लोग हैं और अभी कोई परिचय नहीं है, अचानक मिले हुए हैं, तो हम अपनी वे में रहना चाहेंगे और आप अपनी वे में रहना चाहेंगे, तो वही बात है यहाँ पर भी वही है। तो वहाँ पर एक टेबल है और एक ट्यूनिंग फोर्क है। ट्यूनिंग फोर्क चाहता है कि वो अपनी फ्रीक्वेंसी से ऑसिलेट करे और टेबल चाहता है कि वो अपनी फ्रीक्वेंसी से ऑसिलेट करे। ट्यूनिंग फोर्क चाहता है वो अपनी फ्रीक्वेंसी से ऑसिलेट करे, लेकिन ट्यूनिंग फोर्क चूंकि एक्सटर्नल अप्लाइड है तो वह चाहता है कि यह टेबल मेरे फ्रीक्वेंसी से ऑसिलेट करे। होता क्या है? होता क्या है? होता यह है कि चूंकि टेबल की फ्रीक्वेंसी मुझे दिखाई नहीं दे रही थी, यानी कि उसकी फ्रीक्वेंसी बहुत ही कम थी, और इसकी फ्रीक्वेंसी हमको दिखाई दे रही थी, इसकी फ्रीक्वेंसी बहुत ही ज़्यादा थी ट्यूनिंग फोर्क की। प्रभावी कौन है? Tuning fork. Tuning fork धीरे धीरे, यही आप लाइन आपसे एग्जाम में पूछा गया NEET 2022 में, यही लाइन आई है जो मैं बोलने जा रहा हूँ। तो धीरे धीरे जो ट्यूनिंग फोर्क है वो चाहता है कि टेबल हमारी फ्रीक्वेंसी से ऑसिलेट करे, और पहले कुछ ग्राफ ऐसे आते हैं डिस्टर्ब ऑसिलेशन हो रहा होता है। धीरे धीरे लेटर ऑन, यानी जैसे जैसे टाइम बीतता है वैसे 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 टेबल की फ्रीक्वेंसी डाई आउट हो जाती है, यानी कि टेबल की जो फ्रीक्वेंसी हो रही होती है, टेबल की फ्रीक्वेंसी, टेबल की फ्रीक्वेंसी समाप्त होने लगती है, और जो इसकी फ्रीक्वेंसी है, यानी कि टेबल भी, माइंड here, table भी ट्यूनिंग फोर्क की फ्रीक्वेंसी से ऑसिलेट करने लगता है। क्या हो जाता है? टेबल भी, टेबल भी ट्यूनिंग फोर्क की फ्रीक्वेंसी से ऑसिलेट करने लगता है। तो हम कहते हैं कि उस समय दोनों फ्रीक्वेंसी आपस में बराबर हो गई। तो या तो कहिए कि दोनों फ्रीक्वेंसी आपस में बराबर हो गई, या तो कहिए कि टेबल भी उसकी फ्रीक्वेंसी से ऑसिलेट करने लगा तो बराबर हो गई, दोनों बातें एक ही है। तो फिलहाल कहते क्या हैं? कहते हैं कि रिजोनेंस, तो जब भी बात आती है रिजोनेंस अनुनाद की, तो कहेंगे कि जब जिसके एक्सटर्नल फ्रीक्वेंसी जो बाहर से लगाई गई वस्तु के ऊपर और जो वस्तु की अपनी फ्रीक्वेंसी थी दोनों बराबर हो जाती हैं, यानी कि दोनों एक ही फ्रीक्वेंसी से ऑसिलेट करने लगती हैं, किसके? जो बाहर की एक्सटर्नल फ्रीक्वेंसी है उसके ऑसिलेट करने लगती हैं, तो उसी को कहते हैं क्या? रिजोनेंस। तो that is the condition of the resonance. Okay, and at the time of the resonance, at the time of the resonance, at the time of the resonance amplitude becomes maximum, amplitude max हो जाता है। अब हम चलते हैं बेटा, तो this was the example of the first oscillation. Clear हो गया फर्स्ट ऑसिलेशन क्या होता है। एग्जाम्पल देखे झूला का मैं दिया, तो that is the, that is the example of the forced oscillation. Now the question, what will be the equation of the forced oscillation? आपके एग्जाम में कई बार पूछा है, चार इक्वेशन बना के दे देता है और कहता है कि which one is the example of forced oscillation. तो चलिए देखते हैं हम लोग फोर्स्ड ऑसिलेशन का इक्वेशन क्या है। ओके, कम ऑन, तो write the line forced oscillation equation, equation लिख दीजिए, उसका इक्वेशन क्या होता है बेटा। हाँ, इक्वेशन क्या होता है चलिए देखते हैं। तो लिख दीजिएगा कि इक्वेशन, फोर्स्ड ऑसिलेशन इक्वेशन। जानते हैं कि इक्वेशन अभी अभी देखा हम लोगों ने कि जो इक्वेशन था M d two x by d t square plus b x plus no plus k, k x plus b v equal to, okay, ये हम लोग का डैम्प ऑसिलेशन का इक्वेशन है ना। यदि राइट हैंड में, पहले वाले में क्या था, राइट हैंड में जीरो था, यदि यहाँ पर कोई पीरियाडिक फोर्स के बराबर हो जाए, यही क्या F naught cos omega omega t plus phi, okay, यदि यह किसी पीरियाडिक फोर्स के बराबर हो जाए, ये जो बाहर का, जो बाहर का फोर्स है, एक्सटर्नल फोर्स है, या उसकी फ्रीक्वेंसी है ओमेगा डी माना गया बेटा एनसीईआरटी बुक में, इसलिए हमने भी अब यहाँ पर ओमेगा डी लिख दिया आपको आसानी के लिए। तो M d two x by d t square plus k x plus b v equal to S. देखिए एक बाहर का यही पीरियाडिक फोर्स बेटा, यदि यानी कि जो डैम्प वाला ऑसिलेशन आया है ना, जो डैम्प वाला इक्वेशन आया है ना, वह वैसे रहने दीजिए लेफ्ट हैंड में, और राइट हैंड में बराबर किसको कर दिया, कोई पीरियाडिक फोर्स। तो एफ तो पीरियाडिक फोर्स मीन्स कि F naught F equal to F naught cos omega d t plus phi, phi phi क्या है, फिर डिफरेंस। तो यदि ये कर दिया जाए बेटा, तो इसी को कहते हैं हम लोग equation of, equation of forced oscillation. This is the equation of forced oscillation. Underline कर दीजिए इसी को, इसी को अंडरलाइन कर दीजिए, हो बेटा। चलिए और आगे आइए, हो गया। हाँ, अब एक बात और भी, यहाँ पर ओमेगा ऐसे भी ले सकते हैं आप इसको, आ, इसको आप ऐसे भी ले सकते हैं बेटा। देखिए फाइव भी हो सकता है, नहीं भी हो सकता है। देखो बेटा कॉस ओमेगा लिख दीजिए, यहाँ डी लगा दिया और यहाँ टी लगा दीजिए, ऐसे भी लगा दीजिएगा। देखो बेटा यदि ऐसे रहे तो भी और प्लस फाइव रहे तो भी, हाँ डोंट बी कंफ्यूज, ऐसे रहे तो भी बेटा। तो इसको कहते हैं हम लोग equation of, equation of forced oscillation. Means देखिए ये वाला तो पहले से ही था, इतना डैम्प है, आई से बराबर पी आर डी फोर्स कर दीजिए एफ नॉट, यहाँ पर एफ नॉट क्या है, amplitude of the force, F naught, F naught equal to Amplitude of periodic force ना, एम्पलीट्यूड ऑफ पीरियाडिक फोर्स बेटा। चलिए अब जरा देखिएगा, इस इक्वेशन को यदि एम से डिवाइड कर दिया जाए तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं, एम से डिवाइड भी कर सकते हैं इसको, लेकिन ये स्टैंडर्ड फॉर्म में है, ऐसे ही रहने दीजिए आप, ऐसे ही नोट कर लीजिए इसको। अब यह देखिए, यह एक डिफरेंशियल इक्वेशन है, इसका सॉल्व आपको सॉल्व नहीं करना है। आपको यहाँ दो बातें या, याद करनी है। आप आई आई टी मेंस में देने जा रहे हो बेटा, या आई आई टी एडवांस देने जा रहे हो, या आप NEET देने जा रहे हो ना, तो यह यहाँ से बहुत ही सिंपल क्वेश्चन आता है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन आते हैं यहाँ से। केवल इक्वेशन आपसे पूछा जाएगा, जो लाइन में लिखा ब्लैक बोर्ड पे ना वही लाइन आएगी। तो पहले तो यही आता है, पहले तो बार बार जब भी पूछा, आज तक जब भी पूछा है आपके एग्जाम में, तो चार इक्वेशन बना दिया है, पूछा कि which one is the equation of the, which one is the equation of forced oscillation. तो यह पहले याद कर लीजिए आप। And after solving this equation what we will get, तो एक लाइन चलिए एक मिनट, अब इसको जब सॉल्व करेंगे तो आपको क्या मिलेगा तो मैं उसको बता दूंगा आपको। हम्म, चलो बेटा हो गया, चलिए ये हटा दीजिए इसको। हाँ, और एक लाइन लिख दीजिएगा कि जैसे अभी अभी बताया ना कि जो टेबल की फ्रीक्वेंसी होगी धीरे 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 डाई आउट हो जाएगी और एक्सटर्नल फ्रीक्वेंसी के साथ में ही दोनों सिस्टम एक फ्रीक्वेंसी से ऑसिलेट करने लगेंगे। तो एक लाइन लिखिएगा कि after, after die out, after die out natural frequency, natural frequency, जैसे अब यहाँ एग्जांपल ले लें तो टेबल कर सकते हैं, नेचुरल फ्रीक्वेंसी में टेबल लिख दीजिए यहाँ पर बेटा, जैसे जो एग्जांपल आपको समझाया हूँ ना उसी के बेस पर यहाँ पर टेबल लीजिए तो याद रहेगा। तो after die out the natural frequency कैसा, फॉर एग्जांपल, एग्जांपल के रूप में टेबल, एग्जांपल ना, एग्जांपल के रूप में टेबल ले लीजिए। तो after die out natural frequency system, system oscillates with external frequency. External frequency में क्या हम लोग लिए हैं, ट्यूनिंग फोर्क, ना, एग्जाम्पल में बेटा, एग्जाम्पल में हमने ट्यूनिंग फोर्क लिया है तो हम ट्यूनिंग फोर्क वहाँ पर ले रहे हैं फॉर एग्जाम्पल ना। तो system oscillates with the external frequency, external frequency कौन सा था बेटा, अब यहाँ पर देखिए एक्सटर्नल फ्रीक्वेंसी कौन है, ओमेगा डी। तो ओमेगा डी से या ओमेगा डी एक्सटर्नल फ्रीक्वेंसी बेटा ना, देखिएगा ये एक्सटर्नल फ्रीक्वेंसी, तो ओमेगा डी इससे वह ऑसिलेशन पूरा सिस्टम ऑसिलेट करने लगेगा। मीन्स ट्यूनिंग फोर्क को बजाया, टेबल पर रखा, टेबल की फ्रीक्वेंसी धीरे धीरे नेचुरल फ्रीक्वेंसी डाई आउट, समाप्त हो गई। और अब यह भी किसके फ्रीक्वेंसी से ऑसिलेट कर रहा है, उसी के ना, हाँ किसके, ट्यूनिंग फोर्क के, ट्यूनिंग फोर्क की फ्रीक्वेंसी से वो भी ऑसिलेट कर रहा है, ठीक, हाँ फर्स्ट क्लास, ठीक बेटा, चलो हो गया। हाँ यहाँ तक आ जाओ, पहुँच जाओ पहले। अब चलो बेटा यहाँ पर ये प्रूफ है एक लाइन। अब उसका हुआ क्या बेटा कि अब इसका, अब, अब इसका ना एक लाइन बस, अब इसका, अब इसका जो है डिस्पर्स आफ्टर सॉल्विंग, जैसे वहाँ पर हम लोग लिखे थे, अब इसको सॉल्व करेंगे तो हमको क्या मिला, इसे नोट करिए, फिर आगे लिख दो एक लाइन, बस दो लाइनें हैं यहाँ पर, आपको दो लाइनें याद रखनी है जो बार बार आपके एग्जाम में पूछता है बस। हाँ थोड़ा सा आपके, मैं जानता हूँ कि आपके कोचिंग में शायद ही पढ़ा गया हो बेटा, <laughs> कोचिंग वाले नहीं पढ़ाते ये सब, डैम्प ऑसिलेशंस वगैरह नाम नहीं लिया जाता है, तो इसलिए ना पढ़ लो बेटा, बहुत ज़रूरी है। अभी देखो NEET 2022 में आया था, और यदि आप कहीं पहले से पढ़े हुए तो सोचो कि वहाँ पर डैम्प ऑसिलेशन, फोर्स्ड ऑसिलेशन ये सब पढ़ाया गया है कि नहीं पढ़ाया गया बेटा ना, पढ़ाया गया था तो बहुत अच्छी बात है, नहीं पढ़ाया गया था तो सोचो ये सब टॉपिक नहीं लिए जाते। हाँ बेटा, अब तो अभी क्या हुआ कि चलो आफ्टर सॉल्विंग दिस तो क्या मिला, डिस्प्लेसमेंट। देखो तो डिस्प्लेसमेंट क्या मिला हम लोग को, तो x टाइम का फंक्शन है जानते हो बेटा, तो एक्स टी और आएगा कितना बेटा, तो एक्स टी बराबर आ जाएगा बेटा हम लोगों का A cos omega T, A cos omega D, omega T वही ना, तो ये है हम लोग का बेटा X T equal to so much, ये हम लोग को डिस्प्लेसमेंट मिल जाएगा बेटा। और फ्रीक्वेंसी क्या आनी है, एम्पलीट्यूड क्या होता है बेटा, और जहाँ पर ए का मान लिख देना, ये तो डिस्प्लेसमेंट हो गया। अब लिखिएगा और एम्पलीट्यूड क्या आएगा, एम्पलीट्यूड A equal to F naught बेटा, एफ नॉट एम, बहुत इंपॉर्टेंट इक्वेशन ये लाइन है बेटा, ओमेगा ओमेगा डी का होल स्क्वायर माइनस प्लस ना बी ओमेगा डी का square into B square. Okay, तो ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट, इसको याद कर लीजिए तो तुरंत तुरंत याद करिए बेटा इसको। हाँ, इस लाइन को जरूर याद करिए। एम्पलीट्यूड बराबर क्या होता है, फोर्स्ड ऑसिलेशन में एम्पलीट्यूड बराबर क्या होता है, अच्छी तरह से नोट कर लीजिए बेटा इसको। हम्म, हो गया। और एक काम और करें बेटा, डिस्प्लेसमेंट मान लीजिए फाई है ना यहाँ पे, तो एक काम यहाँ पे और करना बेटा कि प्लस डेल्टा फाई कर दीजिएगा, फाई, हाँ ऐसे कर दीजिएगा इसको, हाँ अब कर लीजिएगा, ठीक। और एक लाइन और लिख दीजिएगा यहाँ पर कि टेन फाई की वैल्यू कितनी है, ये बस याद करना है इसको, बस याद कर लीजिएगा। टेन फाई की वैल्यू आएगी बेटा यहाँ पे नोट कर लीजिए, minus V naught upon omega D X naught, omega D X naught, ये वैल्यू याद कर लेना बेटा, या यहाँ से हटा दें। हाँ, एक लाइन और नोट कर लीजिएगा कि लीजिएगा कि टेन फाई का मान कितना आएगा, तो minus V naught upon omega D into X naught, ये है वैल्यू आती है बेटा टेन फाई। प्रूफ नहीं करना आपको ना, यहाँ पर दो रिजल्ट आपको सीधे याद कर रहिएगा। एक्स नॉट क्या है, डिस्प्लेसमेंट एट टी बराबर जीरो, और वी नॉट क्या है, वेलोसिटी एट टी बराबर जीरो। ओके, हाँ बेटा, ओमेगा, ओमेगा डी तो पता ही है आपको, omega D equal to angular frequency of external periodic force, हो बेटा, एक्सटर्नल फ्रीक्वेंसी ऑफ द, हाँ angular frequency of the external periodic force. Okay, तो ये बातें इतनी याद रहें। चलो बेटा, हो गया। अब जा देखिएगा बेटा, यहाँ पर यदि दो अवस्थाएँ हो सकती हैं, दो अवस्थाएँ यहाँ पे हो सकती हैं, क्या क्या, यदि ओमेगा बराबर, यदि ओमेगा बराबर ओमेगा डी हुआ तो क्या होगा, यदि ओमेगा बराबर ओमेगा डी, ओमेगा किसकी फ्रीक्वेंसी है, टेबल की, जो एग्जाम्पल लिया गया था हम लोगों ने, हम लोग किसका एग्जाम्पल लिए हैं, एक टेबल है, उस पर हम लोगों ने एक ट्यूनिंग फोर्क बजा करके लगा दिया, रख दिया है, वो कंटिन्यूस ऑसिलेट कर रहा है ट्यूनिंग फोर्क। जानते हैं ना कि tuning fork is the standard, standard technique को डिटरमाइन द यूनिफॉर्म साउंड। जैसे हम लोग इलेक्ट्रिक फील्ड, अब मैं कहूँ कि यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड के लिए क्या यूज करोगे, ये आपको चाहिए यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड आपको मान लीजिए चाहिए, तो आप कौन सा टेक्निक यूज करेंगे, तो आप कहेंगे कि यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड के लिए हम लोग यूज करते हैं कैपेसिटर। मैं कहूँ कि यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड चाहिए, तब क्या यूज करेंगे, तो यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड के लिए आपको चाहिए सोलिनॉइड। और मैं कहूँ कि यूनिफॉर्म साउंड कैसे मिलता है, साउंड आवाज़, तो यूनिफॉर्म साउंड कैसे मिलेगा, तब आप कहेंगे क्या, ट्यूनिंग फोर्क। तो tuning fork is the simple technique to produce uniform sound. Okay, तो omega is the frequency of the table and omega d is the frequency of the, uh, tuning fork. When both will be equal, then this factor, this, this term will be 0, and when this term will be 0, then the amplitude at the time of the resonance, at the time of the, at the time of the resonance, that situation of will be of the resonance. So that situation will be resonance, and at the time of the resonance, what will be the maximum value of the A F naught upon omega, omega d square b square. This is the fantastic answer. And what will happen? Let this term is much less in comparison to, in comparison to this. यानी कि जब यह, यह इससे बहुत कम हो तब क्या होगा, तो जब इससे बहुत कम होगा तब क्या होगा, इसका मतलब ये हुआ कि यह टर्म जीरो है, तो जब यह टर्म जीरो है तो दिस विल बी इफेक्टिव। तो उस समय एम्पलीट्यूड क्या होगा, उस समय एम्पलीट्यूड दिस अपान दिस होगा। क्लियर, उस समय एम्पलीट्यूड दिस अपान दिस होगा। तो फिर आप दो अवस्थाएँ बनेंगी। पहला अवस्था क्या होगी, आइए चलिए देखते हैं। तो एट रिजोनेंस, एट रिजोनेंस क्या होगा, तो at resonance omega will be omega d, and then what will happen, this, this factors will be zero, and the amplitude A max will be how much, तो A max will be F naught upon क्या, Omega D square into B square, mind ना, तो ये होगा। और इस सिचुएशन के पहले यह है केस फर्स्ट, केस फर्स्ट और केस सेकंड क्या हुआ, केस सेकंड क्या हो सकता है बेटा, केस सेकंड ये हो सकता है कि जब इसका मान बहुत ही कम, इसका मान बहुत ज़्यादा हो, इसका मान बहुत ही कम हो, मीन्स कि when omega d, when omega d into B be much much less than m omega minus omega d, हो गया। हाँ एक बात और, एक बात और बेटा कि ये सब कुछ ना, ये सब कुछ आ, अंडर रूट में है बेटा, तो यहाँ पर या ऐसे कर दीजिएगा, एक बटा दो लगा दीजिए बेटा, यहाँ पे वन बाई टू देखिएगा, भूले नहीं, हाँ बेटा वन बाई टू लगा दीजिए, रूट के अंदर है सब ना, हो गया। तो यहाँ पर भी ये क्या हो जाएगा, तब अंडर रूट हो जाएगा ना बेटा, अंडर रूट हो जाएगा। तो जब अंडर रूट हो जाएगा तो फिर क्या लिख दें, इधर लिख दें बेटा, ये हाँ ये नोट कर लिए होंगे, देखिए तो चलिए, हाँ देखो बेटा, तो इसको थोड़ा सा एक लाइन और देख लीजिएगा यहाँ पर। तो ए मैक्स बराबर कितना बेटा, तो ए मैक्स बराबर हो गया हम लोग का F naught upon omega D into B. Yes, this is the fantastic answer. ये आपके एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन। अब दूसरा केस, दूसरा केस जब इसका मान बहुत ही कम होगा तब क्या होगा, तो अब यहाँ पे ऐसे कर दीजिएगा कि इसका स्क्वायर है ना बेटा, इसका स्क्वायर कर दीजिए, नहीं रहने दीजिए, छोड़िए, स्क्वायर नहीं भी करेंगे तभी करेंगे, स्क्वायर कर दिए, नहीं तो छोड़ दीजिए, हो गया। चलिए आइए हम स्क्वायर कर ही लेते हैं। हाँ बेटा स्क्वायर कर लेते हैं, तो इसका स्क्वायर कर दीजिए, ठीक, और तब इसका भी स्क्वायर कर दीजिए, हो गया। तो हम केस दो हम और हाँ बेटा आ जाओ, चलो देखो केस दो यहाँ लिखा जाए, कैमरे में नहीं आ रहा होगा बेटा, केस टू यहाँ ले लेते हैं। केस टू जब उसका मान बहुत ही कम हो, means omega D square B square much less किससे, M omega minus omega D बहुत ही कम हो, तब क्या होगा, आइए देखते हैं। हो गया बेटा, चलिए हाँ तब देखिए तो ए बराबर क्या होगा, ए मैक्स बराबर क्या होगा, देखिए एफ नॉट अपॉन क्या M omega minus omega D power one by two लगा ही है, जानते हैं, तो स्क्वायर और पावर यहाँ पे वन बाई टू लगा दीजिए, तब ये होगा बेटा, ठीक है, ओके, बस यहीं तक है बेटा। तो आपको हाँ अब एक बात है, आपके एग्जाम में पूछा गया क्या, एक साल पूछा था कर्व बना करके किसकी डैम्पिंग ज़्यादा किसमें डैम्पिंग अधिक है ना, तो जानते हैं जब एम, जब जितना ज़्यादा डैम्पिंग होगी शार्पनेस उस ग्राफ का उतना ही कम होगा, यानी कि एम्पलीट्यूड का मान उतना ही कम होगा। Damping sharpness of the sharpness of the graph, sharpness of the graph will be inversely proportional to the, will be inversely proportional to the damping, ठीक। अभी देखिए ये, ये शार्पनेस ऑफ द ग्राफ यानी कि F naught by so much जो वैल्यू आई है बेटा, तो जो वैल्यू आई है वही ये मैक्स का मान है, तो यही ये मैक्स ये यही बता रहा है ये कब मिला है, जब ये at the time of the resonance, at the time of the resonance. और जब रिजोनेंस नहीं रहेगा तब क्या होगा, जब रिजोनेंस नहीं रहेगा तो मैक्सिमम एम्पलीट्यूड तब कितना होगा, तब इतना होगा, इसके बराबर होगा। और आगे चलो बेटा, तो आ जाइए अब और आगे बढ़ते हैं। हाँ, शार्पनेस ऑफ द ग्राफ, चलो बेटा अब है हम लोग का पॉइंट शार्पनेस, शार्पनेस ऑफ ग्राफ, ठीक है ना। चलिए सपोज करिए कि एम्पलीट्यूड, एम्पलीट्यूड और, आ, फ्रीक्वेंसी के बीच एंगुलर, एंगुलर फ्रीक्वेंसी भी ग्राफ खींचा जाए। आइए, ये है एम्पलीट्यूड, या हम यहाँ एनर्जी भी ले सकते हैं बेटा, एनर्जी और ओमेगा भी ले सकते हैं।
सपोज करिए कि यह एक ग्राफ है amplitude of oscillator, amplitude of oscillator, यहाँ दिया है फ्रीक्वेंसी ओमेगा, इधर भी ओमेगा दिया बेटा, ये है point omega equal to omega D. ये दूसरा कोई ग्राफ है, कोई दूसरा ग्राफ है, कोई और ग्राफ ले लें, कोई और ग्राफ लेते हैं एक, चलिए हाँ बेटा, चलिए देखिए, तो कैसे पता करेंगे या कैसे पता करेंगे कि किसकी डैम्पिंग सबसे ज़्यादा है? बहुत सीधी सी बात है। देखिए इसकी शार्पनेस, शार्पनेस मैक्सिमम है, है ना, मीन्स कि किसकी पीक मैक्सिमम है, बस सीधा सा मतलब है। यही आपका, यही आपका ए मैक्स है, है ना, ये ए मैक्स है जो अभी हम लोग वैल्यू लिखे थे ए मैक्स। तो शार्पनेस मैक्सिमम है इसकी, तो जिसकी शार्पनेस मैक्सिमम उसकी डैम्पिंग मिनिमम, तो डैम्पिंग मिनिमम देखिए, तो इसकी damping minimum, damping minimum sharpness maximum. अब मैं इसकी कहूँ, देखिए डैम्प इसकी, अब मैं इसकी इस ग्राफ का कहूँ तो इससे कम शार्पनेस, डैम्पिंग ज़्यादा है। मैक्सिमम डैम्पिंग किसमें है? सबसे नीचे वाले ग्राफ में मैक्सिमम डैम्पिंग और मिनिमम शार्पनेस। अब सवाल यह है कि पहचानते कैसे हैं, तो बहुत ही सिंपल सा तरीका है, बहुत ही सिंपल सा तरीका है कैसे पहचानते हैं। एक स्मॉल चेंज ले लिया जाए एंगुलर फ्रीक्वेंसी में, एक लाइन ड्रा कर दिया जाए, एक लाइन ड्रा कर दिया, देखिएगा यह है, ये वैसे देख कर कोई सही क्लियर है, लेकिन किताबी भाषा क्या है बेटा, किताबी भाषा ये है कि यहाँ पर डेल्टा ना, ये delta omega small change, omega में स्मॉल चेंज किया जाए तो एंगुलर फ्रीक्वेंसी में स्मॉल चेंज किया जाए सभी में बराबर। ग्राफ नंबर वन, नंबर एक, नंबर दो, नंबर तीन, तो यदि ओमेगा में का ओमेगा समान चेंज किया जाए तीनों में, तो किसके पीक में ज़्यादा चेंज हुआ देखिएगा, इसमें कितना हो रहा, इतना, देख रहे हैं, ये इतना पोर्शन हुआ ना। इसके पीक में देखिए कितना चेंज हुआ, इस वाले में देखा जाए, ये हम लोग किसका देखे हैं, इसका देख हो गया। अब जा इसमें देखा जाए, देखिए एक इंड यह है, एक इंड यह है, देख रहे हैं, एक इंड यह है, एक इंड यह, दोनों आसी पास है, देख रहे हैं ना। तो सबसे ज़्यादा यह, फिर यह, फिर यह, सबसे कम यह। तो जिसमें, जिसके पीक में ज़्यादा चेंज हुआ, स्मॉल, देखिए स्मॉल सेम बराबर चेंज किया जाए एंगुलर फ्रीक्वेंसी में, तो जिसके पीक में, जिसके एम्पलीट्यूड में, जिसके एनर्जी में या जिसके इंटेंसिटी में ज़्यादा चेंज होगा, उसी, उसकी कहेंगे कि उसकी शार्पनेस ज़्यादा है। सीधे शब्दों में जिसकी पीक सबसे ज़्यादा होगी वह उसकी शार्पनेस सबसे ज़्यादा, और शार्पनेस इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू, एक लाइन मेंशन कर दीजिए कि sharpness, sharpness proportional to one upon damping. Okay, तो जिसकी शार्पनेस ज़्यादा उसकी डैम्पिंग कम, जिसमें डैम्पिंग ज़्यादा उसकी शार्पनेस कम। ओके हो बेटा, तो चलिए अभी हमने आपसे बोला था, अभी हमने आपसे बोला था कि न्यूमेरिकल बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अब आ जाइए, यहाँ अभी कुछ न्यूमेरिकल्स आते हैं, डैम्पिंग पर कोई न्यूमेरिकल भी आएगा, तो अब आगे देखा जाएगा। फिर अभी वेव पढ़ाना शुरू करूँगा बेटा, वेव में तो ले लिया जाएगा, वहाँ पर न्यूमेरिकल्स, वेव का न्यूमेरिकल कराते समय ले लेंगे बचे हुए पोर्शन को, ठीक है। अब यहाँ पर मैं बोला था अभी आपको कि कुछ न्यूमेरिकल्स बेटा पुली वगैरह के, तो आइए फटाफट कुछ न्यूमेरिकल मैं बता दूँ यहाँ पे। हाँ बेटा, हाँ एक पॉइंट में नाम मेंशन करिएगा, इन फोर्स्ड ऑसिलेशन, एक लाइन लिख मेंशन करिएगा कि in forced oscillation phase of a particle is different than ना then phase of damping force. यानी कि एक लाइन लिखिएगा कि resultant, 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 okay, resultant, resultant phase is, बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन बेटा, नहीं तो भूल जाएगा, बहुत अच्छी तरह से नोट करें सब कुछ। तो resultant phase of forced oscillation, forced oscillation is, is different, is different, is different than damping force. बेटा यानी कि अप्लाइड फोर्स करना, डैम्पिंग फोर्स ना कहे तो अप्लाइड फोर्स करना है, डैम्पिंग फोर्स ही रहना बेटा, कोई दिक्कत नहीं। चले, resultant phase of the forced oscillation, यानी कि जो फोर्स्ड ऑसिलेशन है ना, इसका जो रिजल्टेंट फेज होगा वह डैम्पिंग का जो फेज होगा उसके अदर देन होगा, उसके अदर देन होगा। हाँ ध्यान दीजिएगा। और कभी भी, कभी भी ऐसा जानते हैं कि डैम्पिंग ऑसिलेशन कभी भी Simple Harmonic Motion नहीं होता। और यदि कहा जाए तो कहेंगे आप कि that is, that is very for short time, यानी कि टी बाई ना मीन्स बहुत ही शॉर्ट टाइम के लिए बी बाई टू एम से कम समय के लिए वह एस एच एम होता है, यानी जब शुरू होता है तब, नहीं तो डैम्पिंग कभी भी सिंगल, सिंपल हार्मोनिक नहीं होता, नहीं पीरियाडिक होता है। क्यों पीरियाडिक क्यों नहीं? इसलिए कि वह, वह अपने पाथ को रिपीट नहीं करता। रिपीट तब न कहलाएगा जब वह फिक्स टाइम पर, जब वह फिक्स टाइम पर हो रहा हो, लेकिन ऐसा नहीं होता ना। और यदि डैम्पिंग बहुत ही कम है, यदि डैम्पिंग, तो एक पॉइंट जुड़ा रहेगा कि यदि डैम्पिंग बहुत ही कम है तो उसे अप्रॉक्सीमेटली पीरियाडिक बोलते हैं। तो when damping is very less then that is called approximately periodic. It will not oscillatory. Why it is so? Why it is so? It is not oscillatory. तो ये ऑसिलेटरी नहीं होगा इसलिए कि अपने पाथ को कंप्लीटली, कंप्लीटली रिपीट नहीं करता। ऑसिलेशन करता है लेकिन ऑसिलेटरी हम नहीं कहते उसको। टू फ्रो होता है, बैक फोर्थ होता है, एक बिंदु के दोनों तरफ होता है, लेकिन बार बार अपने पाथ को रिपीट नहीं करता, बदलता रहता है। यानी कि पहले देखे हैं कि एम्पलीट्यूड ज़्यादा था, अगले हाफ साइकिल में कम, फिर अगले बार में और कम, फिर और कम, फिर और कम, फिर और कम, तो पाथ का रिपीटिशन नहीं हुआ।
ओके, ये सारी चीज़ें अच्छी तरह से कंसेप्ट तैयार होना चाहिए। क्या पढ़ रहे हैं? p100 physics. ओके, आ जाइए अब और आगे बढ़ते हैं हम लोग। यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक, तो यहाँ पर, आ, यहाँ पर है कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल्स ना। तो चलिए, नहीं होता तो अभी हम न्यूमेरिकल्स कुछ और ले लेते हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट यहाँ न्यूमेरिकल्स है। तो इस एपिसोड को यहीं रोकता हूँ, इस पे एपिसोड को मैं यहीं रोकता हूँ, ठीक है। और अभी हम फिर मिलते हैं तुरंत ही, यानी कि ये था आपका simpleharmonic motion पार्ट 8, और हम मैं अभी फिर मिलता हूँ उस न्यूमेरिकल को लेकर के जो भी बताया था कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो लेकर के अभी तुरंत ही मिलता हूँ उसको सिंपल हार्मोनिक पार्ट 9 में। ओके, बेस्ट ऑफ लक। तब तक आप इसको सॉल्व कर डालिए।